बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा BPSC TRE 3.0 result को लेकर के बात करेंगे। साथ में यहाँ पर हमने क्यों कहा कि सिलेक्शन मुश्किल होगा थोड़ा सा, रोस्टर जो है वो जारी कर दिया गया है। कल तक आपको पीडीएफ उसकी मिल गई होगी। तेरह नवंबर 2024 को एक बार फिर से रोस्टर जारी किया गया। मतलब किस कैटेगरी में कितनी सीटें होंगी, टोटल सीट्स कितनी होंगी, रिजर्वेशन में कितनी सीटें जाएंगी, कितनी कुछ जो है वो जनरल कैटेगरी की सीट्स रहेंगी, महिलाओं की पुरुषों की सीट्स का क्या कुछ ऐसे में आंकड़ा रहेगा, उन सभी के बारे में ब्यौरा जारी कर दिया गया है। यहाँ पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Welcome to Mahesh academy YouTube channel. नमस्कार, गुड मॉर्निंग आप सभी को। सबसे पहली चीज़ हम आपको बता दें कि जब हम बात करते हैं आपके रिज़ल्ट के बारे में, कल एक आपका जब हम बात करते हैं खुद से लिखा हुआ, खुद से लिखी हुई चीज़ें जो है वो सर्कुलेट हो रही थी और उसमें मेंशन था कि नौ बजे रात तक तेरह तारीख को जो है वो रिज़ल्ट जारी कर दिया जाएगा। उसके पीछे रीज़न ये था कि रोस्टर जो है वो जारी कर दिया गया है, लेकिन फ़िलहाल तक के लिए परीक्षा परिणाम अभी दिया नहीं गया है। लेकिन हम आपको बता दें चौदह पंद्रह तक, कहीं ना कहीं पंद्रह नवंबर तक जो एक फ़ाइनल डेट थी, ऐसे में आप डेडलाइन समझिए कि वहाँ तक परीक्षा का परिणाम जारी करने के बाद जो है वो bpsc के ऑफिशियल्स के द्वारा की, की गई थी, जो अधिकारी आधिकारिक पर्सन है वहाँ के। तो ऐसे में आपको जो रिजल्ट है वो कभी भी किसी भी समय देखने को मिल सकता है। B P S C dot B I H dot N I C dot in official website पर चेक करते रहिएगा। बाकी यहाँ पर अगर हम बात करें तो सतासी हज़ार सात सौ चौहत्तर पदों पर जो है वो भर्ती होनी थी और अभी ये सीटों की संख्या घट करके चौरासी हज़ार पाँच सौ इक्यासी हो गई है, जो आपको यहाँ पर बहुत अच्छे से दिख रहा होगा। तो यहाँ पर कुछ सीटें हैं जो हटाई गई हैं और यही एक तरीके से अभी तक पूरा पेज फंसा हुआ था कि क्या कुछ कितना जो है वो फ़ायदा दिया जाएगा जब हम रिजर्वेशन की बात करते हैं। बाकी डिटेल में आप देख सकते हैं कि वन टू फाइव के लिए कितनी सीटें हैं। एक चीज़ हम आपको बता दें, महिलाओं के लिए फिर से बहुत ही बढ़िया चांस है इसमें, जब हम जनरल कैटेगरी की खासकर बात करें इसमें, ठीक है। आप यहाँ पर बाकी देखेंगे वन टू फाइव का क्या है, आप जो सीटें घटी हैं वो खासकर एक से लेकर के आठ यानी कि वन टू फाइव और सिक्स टू एट में ही जो है वो सीटें घटी हैं। वीडियो को बाकियों तक शेयर ज़रूर करिएगा। आपका जो रिजल्ट है वो कभी भी ऐसे में देखने को मिल सकता है। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ में।